जी नमस्कार, स्वागत, अभिनंदन, आभार। This is Mayur Dost Tiwari welcomes you all on literature Pe Charcha. So let's discuss in the continuation of the novel series which is Oliver Twist. उसके अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Themes की और Conclusion की। बड़ा ही सिंपल सा वीडियो, बड़ी सिंपल बातें आपसे करूंगा। I hope आपको इंट्रोडक्शन एंड ओवरव्यू का वीडियो पसंद आया होगा, उसके बाद कैरेक्टर्स एंड समरी का वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आप यहाँ तक पहुँचे हैं तो ये भी आपको वीडियो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आने वाली है, पसंद आने वाली है। So let's discuss the themes and the conclusion of this beautiful novel by Mister Charles Dickens. तो हम बात करते हैं Themes के बारे में। सबसे पहला जो पॉइंट आप देखोगे, this is virtue versus evil. हमेशा अच्छाई और बुराई के बारे में हमेशा आपसे बात होगी, चाहे राम जी और रावण हो, चाहे पारव, पांडव, पांडव और कौरव हो, चाहे कोई भी हो, हमेशा क्या होता है इस वर्ल्ड के अंदर आप जो अच्छा है उसके सामने बुरा होगा, बुराई और अच्छाई के बीच बहुत सारी लड़ाई होगी, but in the end the virtue always wins. तो यही कहानी है। Oliver Twist जो है वो रिप्रेजेंट करता है वर्च्यू को, कि अगर आप अंदर से बहुत अच्छे हो, अगर आप बहुत प्यारे बच्चे हो, बहुत समझदार हो, आपके अंदर नीट एंड क्लीन एक पायस हार्ट है, तो आपको चाहे कितना भी किसी तरह से एविल तंग करे, लेकिन आप हमेशा एक अच्छे रास्ते पे जाओगे, आप अच्छा काम करोगे। ये पहली थीम है इस पूरी की पूरी नॉवल की, आपको ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट, पॉवर्टी। देखिए पॉवर्टी को एक बहुत ही डिफरेंट तरीके से इस पूरी पूरी की नॉवल के अंदर रिप्रेजेंट किया गया है मिस्टर चार्ल्स डिकेंस के द्वारा। ही हैज बेसिकली शोन कि पॉवर्टी क्या करती है, एक आदमी को जो रास्ते होते हैं वो कहीं ना कहीं रोक देती है कि यार क्या करना है क्या नहीं करना है, because he don't have money and he basically don't have the you know basically हम कह सकते हैं रिसोर्सेज नहीं होते कि वो कुछ आउट ऑफ द बॉक्स सोच सके, कुछ अच्छा कुछ करने की कोशिश कर सके। पॉवर्टी कहीं ना कहीं एक आदमी के माइंड को ब्लॉक करने का, उसकी अपॉर्चुनिटीज को कम करने का काम करती है, and that happened with Oliver Twist. और ये हम बात अच्छे तरीके से इस पूरी की पूरी नॉवल के अंदर देख चुके हैं। और कहीं ना कहीं जो आप थर्ड पॉइंट पढ़ोगे, क्रिमिनलिटी, ये चार्ल्स डिकेंस ने अपने जब इस नॉवल के बारे में वो कहीं बात कर रहे थे तब भी उन्होंने कहा था कि मेरी इस नॉवल के लिखने के पीछे एक पर्पस ये था कि इस दुनिया को ये भी बताना क्या था कि जो पॉवर्टी होती है वो कहीं ना कहीं क्रिमिनलिटी के टुवर्ड्स लीड करती है, है ना। एक बच्चा जो पुअर है वो कहीं ना कहीं क्रिमिनल बनने की ओर बढ़ता है अगर उसके साथ कुछ ऐसी हरकतें होती हैं, अगर वो गरीब है तो वो क्रिमिनल जल्दी बन सकता है क्योंकि उसे पैसे कमाने की एक बहुत बड़ी इच्छा होती है, उसके लिए ज़रूरत होती है। So poverty leads to criminality, ये भी इसके अंदर एक थीम है। उसके साथ चाइल्ड अब्यूज, वो कहीं ना कहीं हम हर जगह इसके अंदर देखते हैं। मिस्टर बम्बल के पास जब Oliver Twist जाता है वहाँ पर भी उसका चाइल्ड अब्यूज होता है। वर्क हाउस में काम करता है वहाँ पर भी चाइल्ड अब्यूज है। मिस्टर सोबेरी के पास जाता है वहाँ पर भी नो वगैरह उसकी गर्लफ्रेंड दोनों के दोनों आपस में वो सब के सब उसको अब्यूज करते हैं, उसको ह्यूमिलिएट करते हैं, उसको बुली करने की कोशिश करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये थीम तो बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट एक थीम है। और सबसे last but not the least, और बहुत कमाल की एक बात जो इस पूरी की पूरी नॉवेल के अंदर आपको निकल के आएगी, देखने को मिलेगी, नेचर वर्सेस नर्चर। देखिए सीधी सी बात है, आप अगर अंदर से ही खराब हो, अंदर से ही खराब का मतलब if you have that nature of yours which person can, anybody can bribe you, anybody can manipulate you, अगर आप बहुत ज़्यादा ग्रीडी हो तो वो आपका एक नेचर होता है। अगर आप माइजर हो, आप कंजूस हो, वो आपका नेचर है। वो आपके पास चाहे कितनी भी अपॉर्चुनिटीज होंगी या आपको चाहे कैसा भी माहौल मिलेगा, वो आप अपने अंदर की वो चीज़ को नहीं छोड़ सकते हो। आपके पास अकूट पैसा होगा तो भी वो कंजूस आदमी कंजूस ही रहेगा, ठीक है। और हम जैसे आदमी है, पाँच हज़ार रुपये मिले तो खर्च कर दिए, टेंशन ही नहीं है, दुनिया चल रही है। तो वो वाली सीन होती है कि नेचर आदमी का हमेशा वैसा ही रहता है। तो Oliver Twist का जो नेचर था, he was a very good boy, बहुत ही नोबल, बहुत ही काइंड, बहुत ही प्यारा बच्चा था। तो उसके साथ नेचर जो था उसका वैसा था, उसके साथ जिस तरह का नरिशमेंट हुआ, जिस तरह से उसके साथ सिचुएशंस हुई, वो बैड वर्ड्स और बहुत सारी होती गई, बट उसका एक जो सीन था, उसका जो नेचर था, इन्नेट जो उसकी क्वालिटी थी, उसके नर्चर ने वो उसको बदल नहीं पाई। उसको चोर बनाने की कोशिश की गई, उसके साथ बहुत गलत गलत करने की कोशिश की गई, लेकिन फिर भी वो इन द एंड वही रहा जो वो हमेशा रहता है। उसको जब पता चला कि भाई मैं बहुत अमीर हूँ, मैं बहुत बड़े अमीर घरान को फॉलो जो हम बिलोंग करता हूँ, तो मिस्टर ब्राउनलो को कहता है कि भाई ये जो जो पैसा है मेरे पास वो गरीब बच्चों के, अनाथ बच्चों जहाँ पे मैं रहा हूँ उसको आप डोनेट कर दो और उनकी बेटरमेंट के लिए काम करो। तो वही ना बात नेचर की कि उसका नेचर इतना स्ट्रगल्स देखने के बाद, इतनी परेशानियां देखने के बाद, इतना उसके साथ होने के बाद भी वो जो उसका नेचर है that remains constant and he was a good boy and he always been that. चलिए, तो I hope आपको Themes मैंने समझाने में मुझे सफलता मिली होगी। Now let's go to the conclusion कि ये नोवेल क्या है, क्या डिपिक्ट करती है, क्या बताना चाहती है, क्या हमसे और आपसे कहना चाहती है और क्या मैं इस वीडियो के थ्रू आपको बताना चाहता हूँ। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो चार्ल्स डिकिंस का मेन कंसर्न था इस नॉवल के थ्रू रिप्रेजेंट करने का, वो ये था कि जो आप बिग सिटीज़ देखते हो, चाहे बॉम्बे, दिल्ली, बेंगलोर, चेन्नई, जितनी भी बड़ी बड़ी सिटीज़ जिनको हम एडमायर करते हैं, यार वहाँ पे तो ये है, वो है, ये कहानी है, वो कहानी है, तो हर एक बच्चे की एक जिद होती है, एक ख्वाब होता है कि वहाँ पे जाके मुझे ये करना है, but he is unaware of the reality of this big cities. अभी इस कोविड के टाइम पे हमने बड़ी रियलिटीज़ देखी हैं बड़ी बड़ी जगहों की, कि बड़े बड़े स्टार्स की लाइफ कैसी होती है, उनके क्या इनर थॉट्स होते हैं, क्या चीज़ें होती हैं, क्या नहीं होता है। इस कोविड के टाइम ने भी हमें वो सब चीज़ें दिखाई, तो वही कहीं ना कहीं यहाँ पे रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है चार्ल्स डिकिंस ने इस नॉवल के अंदर कि लंदन सिटी, जिसको बहुत ही सपनों की दुनिया और बहुत ही कमाल की जगह माना जाता है, वहाँ पे एक Oliver Twist नाम के छोटे बच्चे के साथ भी ऐसी ऐसी चीज़ें होती है। और हम भी देखते हैं कि बहुत सारी गैंग्स ऐसी होती हैं जो बड़े-बड़े शहरों में छोटे बच्चों से भीख मंगवाती है, उनके हाथ पैर तोड़ देती हैं, उनके साथ कुछ गलत काम करवाते हैं, गर्ल ट्रैफिकिंग और ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बड़े-बड़े शहरों में बड़े पैमाने पे होती हैं। तो एक लाइमलाइट वाली लाइफ और सडनली उसकी वो रियलिटी, तो ये पूरा का पूरा ये नॉवल इस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, इस पूरी की पूरी थीम को रिप्रेजेंट करता है और एक उसके अंदर एक बड़ी ब्यूटीफुल तरीके से एक कैरेक्टर जो Oliver Twist है वो रिप्रेजेंट करता है एक स्ट्रगल को एक अच्छे लड़के के एक पूरी की पूरी खराब दुनिया के खिलाफ। तो कहीं ना कहीं ये कहानी इस तरह से हमारे सामने निकल के आती है। I hope कि आपको मैंने इस कहानी की छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी और हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको समझाने की मैंने कोशिश की। If you like it then what you have to do is like the video, share it with your friends and please इस चैनल को सपोर्ट दिखाइए, जितना जहां जहां शेयर कर सकते हैं वहां वहां कीजिए, क्योंकि ये आपके काम हमेशा आने वाला है। जय हिंद, नमस्कार, बाय बाय।